तो भाई लो कैसे हूँ तो यार वेलकम दी बैक बैक दे वेलकम और स्वागत आपका एक विरा न्यू गलत सीन से भारे पड़े पड़े पपजिदो मुपाइल गिंप्ले वीडियो में अब देखो इस मैच में आपको देखने को मिलेगा कि क्यूं बॉटों पे अत्याचार करने पे पापूप चड़ सकता है तो यहाँ पे मैं जोरदा रखाऊं और जो भी सीन होंगे यहीं पे होंगे होने ही वाले हैं फिलाल मैं उस कंटेनरों में उतरता हूँ भाया जी एक ग जला होता है और देखो क्या गलत सीन होंगे उन लोग के साथ अब जब मैं दूर की तरफ होता हूँ भेरा उसके अंदर यह चार बंदे एक अकेले बॉट को पकड़ के उसकी पेटी बना रहे होते हैं बहुत बहरे हैं मैं क्या करता हूँ मैं अचानक से आता हूँ लेकिन इनको होस खबर ही नहीं है और होस खबर होगी भी कैसे चारों के चारों बॉट पेलने में लगए हुए थे और इसी लिए मैं कहता हूँ यार बॉटो पे अत्या चार बिलकुल नहीं करना चीए तो चलो अब बात पलट देता हूँ मैं बॉटो के आत्या चार से बात हटा कि यार बात करते हैं काफी बढ़िया बंदे आ रखे हैं जोर्ज में चार किल मुझे पहले ही मिल चुकी है और आगे अभी और भी बंदे बैठे पड़े हैं और सबसे बढ़िया बात ही है कि या और यार मैं सही बता रहा हूँ जिन्दगी में मुझे जितनी भी गालिया पड़ी होंगी ना उसमें से सबसे जादा गाली बात लोग देते होंगे मुझे मतलब एक तरफ मैं बोल ला हूँ कि भाया बातो को छोड़ दो अत्या चार मत करो उन पे दूसरी तरफ बेर रहमी से तब तक गोली चला रहो जब तक बोटो की पेटी न बन जाए मेरे ख्याल से सकारेर मेरी रिलोड पे लग गई थी नि तो यार दूसरे वाले की भी पेटी बना देता खेर जो भी हो बोटो को तो पे लिया लेकिन अब उस बोट का बदला लेने दो असली बंदे आ रहे ह और मैं फस चुखा हूँ या अंदर पे और ये दोनों बंदे न जाने कहां से आते लेकिन जितनी भी तेजी से ये लोग आए उससे दो गुना ज़्यादा तेजी से ये लोग लोबी में वापिस जाएंगे मतलब यहाँ पे फाइट भीडी रीती मुझे लगा यार बहराउज में बैठे हूँगे और ये एक और बोट आ गया मतलब मैं समझे नहीं पा रहा हूँ जिस मैच में मैं ये बताना चाहता हूँ कि यार बोटों पे अत्या चार नहीं करना चाहिए उसी मैच में 3-3 बोट कि यार मैं बगल में खड़ा हो चुका हूँ और वो फिर भी बोट पे पेलने तो यार दिक्कत हो जाएगी उस टेम खेर उसके बाद जोर्ज बिल्कुल खाली हो चुका है या तो केमपर बचे हूँगे और उसके बाद मैं सीधा रुजोक आ जाता हूँ अब ये वाला सप्रे इतना सरम नाग था कि भाईया रजाई पे मूर डालके सूजाना चाहिए मुझे बिल्कुल सूजाना चाहिए मतलब तुम्हारे भाई ने 40 गूली चलाई और 40 पे से सिर्फ 4 गूली चली लेकिन ऐसा नहीं कि भाईया मैं सरम मान के चल दूँगा ऐसे नहीं बे सरमों की तरह बिल्कुल गाड़ी ठोक देता हूँ अब सही यार मतलब लंबे सप्रे नहीं मारने पड़ेंगे ठीक ठाक सप्रे देंगे क्लोज रेंज में देंगे अब बंदे आगे की आगे वाले घर पे बैठे पड़े हैं और मैं इधर पे आता हूँ तो देखो वो नौक मेरा टीमेट कर गया था लेकिन जहां तक मुझे पता है उसके टीमेट लोग इधर जिन्दा हैं अभी भी तो करना क्या यार बंदर हो की तरह उचल कूत करते वे आगे वाले घर पे चिपक जाऊँगा बिल्कुल खिड़की के अंदर गुज जाता हूँ और इसके ठीक आगे पे ही देखो कहां होते हैं बंदे अब यहां पे जो सीन हुए जब पहले बंदे को पेला उस सीन को कहते हैं साप की दाड़ी में तिनका मतलब यार जो साप बनने की आदत है वो कभी भी नहीं चूटती कुछ लोगों की घर हो जाड़ी हो जंगल हो कहीं पे भी कुछ भी हो भाई लेटना जरूरी है तो वो बंदा बाहर खिड़की के सेड लेटा होता है खिड़की है कि पता नहीं क्या ही जगा यह बहुत सस्ता गार है यह लेकिन मैं उपर से बिलकूल देख लेता हूँ और भाई को धेड़ बैड नौक करके सीधा रस करते हैं अब देखो बढ़िया सीन यह है कि आर आख देखनी को मिलेगा लेकिन उससे पहले हम धेड बैड बात कर लेते हैं हमारे स्पांसर की तो यह इस एप या फिर वेबसाइट का नाम है एक एकस बैट जिसकी मदद से आप कई सारे गेम्स क्रिकेट फुटबॉल बॉली बास्केट बॉल और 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 भी कई सारे e-sports पे ब प्राय कर सकते हो इसकी लिंक कमेट सेक्चियों में होगी बिल्कुल टोप में और इसी के साथ आगे डिरॉप होगा होता है पानी में डिरॉप लेकिन यार बंदे मेरी तरह बहुत धीट होते हैं अंदर घुसके लूटके आ जाते हैं अब मुझे लगा थैयार 6x मिल चुका है सप्रे महंगा टैप का दूँगा बिल्कुली लेकिन सप्रे बिल्कुल सस्ता रहता है बस डैमेज दे पाता हूँ मैं लेकिन टेंसन मत तो आगे जाके जड़ी में एज़स होने वाला है और हमारे भाई नदी किनारे पत्थर के पास साप बनेवे होते हैं तो डैमेज मैं फिर से देता हूँ लेकिन यार बंड़ा बच के मेरे ख्याल से उस पत्थर के पीचे जा चुका है तो मैं Nate करने की कुछिस करता हूँ Nate बरबाद करने की कुछिस करता हूँ और मेरे को ये नहीं पता कि उस बंदे ने कौन सी गन चलाई लेकिन यार जो भी गन चलाई बहुत बुरी तरह चलाई सीधा सर पे बजा दिया और हेल्थ की ऐसी तैसी हो गई तो मैं हील हूल करता हूँ वो बंदा उसको भी डैमेज वाए थोड़ा सा तो भाई भी हील हूल करेंगे और लेकिन उतने में ही पीछे से एक गाड़ी आ जाती है और यहां पर मैं गलती से जाड़ी और गाड़ी दोनों में एक ही टेमप एज़स कर देता हूँ मतलब गाड़ी जाड़ी के पार से जारी हो तिये मैं बोलता हूँ यार गूली की कमी नहीं है अंधा चलाओ वैसे अब कमी होने वाली यार काफी काफी बर्बाद कर चुका हूँ मैं और साथी साथ पीछे एक बंदा पानी में पूरी जान से चलांग लगा चुका है लेकिन यार सांस लेने बाहर आना ही पड़ेगा और जब बाहर आए गयार मैं यहीं पे रुका पड़ाऊं और उस बंदे की सारी मेहनत पेटी में मिल जाती है मतलब यहां से मेरे को हेट्सोट रूट्सोट दिया भाई ने पानी में चलांग लगाई जान रगा कि वहां तक तेरा उसके बाद जैसी बाहर आयार मैं यहीं पे बैटा पड़ाऊं और यहीं से बैठे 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 बंदे की पेटी भी बना देता हूं और यहां पे मैं सूच रहा था कि यार जो भी एक्शियोन बचा कुछा था सब कुछ यहें पे उचुका है अब दुबारा बंदे ढूनने जाना पड़ेगा लेकिन यहां पे आके पता चलता है कि यार वो जो गाड़ी गई थी जिस पे जाड़ी पैजस किया तुमारे भाई ने वो गाड़ी उपर ही कहीं रूकी है और वो ना जाने किस से भाइट ले रहे हैं बहुत को न पेल ले हूँ खेर जो भी हो करना क्या था मैं बोलता हुआ इससे पहले वो आपस में ठिल जाए हम उन पे अंधार रस कर देते हैं और ये वाला साप मेरे मूँ के सामने से मतलब यहीं पे गाड़ी गुमारे हम हमारे सामने से किल लेके भग जाता है और उस बंदे को भी वही पे जाना था जहां पे साप लेटा बैठा है ये भी यह नहीं कि यार गाड़ी आ रही है गाड़ी पे सप्रे दे दूर नहीं भ निकलने के बाद मुझे यसनाया पलियाना जाना पड़ता है अब देखो ये जगा मुझे पिल्कुल भी पसंद नहीं है इतने सारे घर इतने बड़े घर यार केम्पिंग दबा के होती है और देखो ये जगा मुझे बेसक पसंद नहीं है लेकिन यार किल तो करनी पड़ेगी केटी किसको पसंद नहीं है तो किल बढ़ाने के लिए मुझे यहां पे भी रस करना पड़ता है और सामने वाले घर पे दो सकोड आपस में लड़ भीड़ रही है बिल्कुल और आते आते यार मैं काफी ज़्यादा लेटो चुका हूँ मतलब छट पे जाके पेटी पूटी बना चुके हैं बंदों की और मैं काफी देर पेदारा रहा हूँ लेकिन जो भी बचे कुछे बंदे यार उन्हें पेलने की फुल तैयारी है अब देखो ये एक वज़ाए कि मुझे ये जगा बिल्कुल पसंद नहीं है रस करने में बहुती ज़्यादा दिक्कत होती है और ठीक से पता भी नहीं चलता है और कौन कहां पे क्या करके बैठा लेकिन अब घुश चुके तो यार पिलना भी पड़ेगा और आओ जरा इस लो मोसन में देखते हैं क्या सीन हुए मैं बाहर गया मैंने एक एम से डेमेज दिया उसके बाद मैं कवर में आने की पूरी कोशिस करता हूँ मानता हूँ उस बंदे ने गोली मारी ना ही मेरा वे उजी इतनी जादा खतरनाग कब हो गई कि यार एक गोली में इतनी हेल्थ ले जाए मैं मानता हूँ उजी खतरनाग गण है लेकिन यार ये कुछ जादा ही डेमेज हो गया मेरे ख्याल से हो सकता है वो बंदा लैग हो रहा हूँ खेर जो भी ओ जैसे तैसे करके जिन्दा दोनों बंदे रिवाइब हो चुके उपर पे और होंगे अब गलत सीम। और यहां पे सिर्फ और सिर्फ दो बंदों को पिलनी के लिए हमें इतना सारा टाइम लग रहा है। और ताबे पे सुहागा करने के लिए भाई ने समुग भी कर दिया है। अब तो और भी रस नी कर सकते। खेर मैं भगते वे नीचे आता हूँ क्योंकि आर बंदे ने बहुत डेमेज दे दिया था। नीचे आके हील हूल पेलता हूँ और इन लोगों ने सारे समुग इसी घर पे फेग दिये हैं। और अब समुग में एजस्ट देखने को मिलेगा। मैं नी करूंगा एजस्ट वो लोग करेंगे। और ये लोग नजाने कब कहा कूँ जाते हैं और समुग में जस्ट करके हमारे भाई को नोक कर देते हैं। अब 2-1 करना पड़ेगा। और जिस हिसाब से उस बंदे ने पहले उजी पटकाई थी। मुझे लगनी रहा था यहाँ पर मैं बज भी पाऊंगा। मतलब एक गोली से 90% से जादा हेल्थ कायब हो गई। तो यार इस बार तो खुला रस कर रहा है इस बार मेरी पेटी बन जानी चीए थी। लेकिन किसमा चमक गई उस भाई ने सारी की सारी गोलिया मिस कर दी अपनी और मैं एक एम चिपका बैठा। और यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ दो किल मिलती है मुझे। और इन लोगों की पूरी तयारी होती है घर पे कैम्प करके बैठने की दिख भी नहीं राय कोई। और नेड फटने का इंते जारतों मैं ऐसे कर रहा था कि न जाने क्या ही हो जाएगा एक नेड से पूरे चार बंदे पेल जाओंगा मैं ऐसे रुक रखा था और हुआ कुछ भी नहीं बिल्कुल कुछ भी नहीं हुआ अब यहां पर मैं सोच रहा था कि यार यहां पर इन्हें आराम से पेलेंगे जल्दी बाजी नहीं करेंगे लेकिन हमारे भाई को पूरी जल्दी होती है अंदर गुषने की भाई अंदर गुषते हैं और भाई के गूलिया गुषा दी जाती है लेकिन मैं टैम पे पीछे आजाता हूँ और पेल देता हूँ और यहाँ पे देखता हूँ तो यार बंदे पे ग्रोजा बड़ी बैठी है अच्छा हुआ मैं एक एम से सर पे गूलिया लगती है मेरी हाँ तुको में लगी लेकिन यार बहुती बढ़िया हुआ सही तुक्के लग गए और उसके वज़ा से जल्दी ठील जाता है वो खैर वहाँ पे दो बंदे पेलने के लिए दो मिनट भी नहीं लगे बहुत जल्दी अंदर गुसे पेल दिया और निकल लिया मासे और यहाँ पे आगे एक बंदा गाड़ी लेके गुसा है अब देखो नेट कैसे इस्तमाल किया जाते हैं ये भाई हमें बताएंगे यहाँ पे और इस बंदे ने चार सेकंड के अंदर चार नेट फिक दिये मतलब यहाँ पे मैं नीचे बैटके गिने जा रहा हूँ एक नेट, दो नेट, तीन नेट कब खतम होगा चार नेट फटते हैं उसके बाद आखिर कार जाके नेट खतम हो जाते हैं अब भाई नेट दिमाग बढ़िया लगा है हना चार के चार नेट फेक दिये लेकिन हम लोग थे बहुत ही ज्यादा आलसी हम लोग सीधा नीग उसे हम लोग नीचे बैठे रहे आराम से रुके रहे और उसके बाद अंदर गुसे और वो बंदा उस छोटे कमरे में बैठा पड़ा है तो यार मेरा नेट कैसे नहीं कैसे नहीं मरा है यही बात मैं अपने आप से पूछ रहाऊं यह बंदा कैसे नहीं मरा नेट से नेट बिलकुल कुक करके फेका बिलकुल कमरे के अंदर गया नेट सिर्फ और सिर्फ 戴मेज हुआ और देखो जब भी मैं उस कमरे में बैठता हूँ और जितने भी बार उस कमरे में नेड आया मैं हर बार ठिराऊँ मेरी 100 HPO 1000 HPO मैं हर बार ठिराऊँ और ये सीन देखके न मेरा पूरा का पूरा विश्वास हड़ चुका है नेट से मैं सुत्रा अपसे नेट उठाओ ही ना मतलब उस छोटे कमरे में नेट फेक के बंदा नेट हिला तो यार इनसान का विश्वास कैसे नहीं अटेगा नेट से अपस्तरा कुछ अब यार मैं ये नहीं समझ पाता कि कुछ लोगों को गाड़ियों से क्या दुस्मनी है मैं तो गाड़ी के पीछे भी नहीं बैठा हूं फिर भी गोली चलाए जा रहे हैं गाड़ी पे और इन लोगों का लगता है कि यार गाड़ी फोड़ने के बाद ये लोग पूरे चौड में उपन से रस कर सकते हैं मतलब यहां पर मैं ठीपी पी लेके बैठ के देख रहा हूं बंदा बगे जा रहा है उपन में तो मैं 6x निकालता हूं सस्ता सप्रेक काम कर जाता है और उस बंदे की पेटी बन जाती है अब बस एक ये बंदा बाकी है जो कि यार समोक कर चुका है तो हां भाई समोक से बगते वे आएंगे और देखो मेरे पे नेड तो बाकी नहीं थे लेकिन मैं अपने टीमेट से नेड ले लेता हूं बेसरमों की तरह और यार आखिर कार चार नेड के बाद कुछ होगा यहां पे तो एक खुले में लेटे हुए सांप को पेलने के लिए मुझे चार नेड फेकने पड़ते हैं मैं समझ गया यार अगर मुझे किसी को नेड से ठीलाना है तो मुझे चार नेड फेकना चाहिए वतलब चार बंदे बैठें तो यार 16 नेड करने चाहिए मुझे तब जाके कुछ उखड़ेगा बहुत ही बुरा यार बेकार है भाई मैं सोच रहा हूँ गोलिया भड़ लू हीलिंग भड़ लू लेकिन नेड जो तीन उठा के मैं भकता हूँ यार छोड़ दू उन्हे उठाना कुछ काम का नहीं है भाई कमरे में नेड फेका बंदा नीठेला विश्वास हड चुका है दिल तूट चुका है खैर आज की वीडियो में इतना है भाई लो ग्यार आखरी बंदा ठिल गया नेड से बलही तीन चार नेड करने पड़े लेकिन यार ठिला तो सही कम से कम तो बस भाई लोग आज की वीडियो में इतना ही बहुत बहुत सुक्रिया वीडियो देखने के लिए जाते जाते मेरे इन सस्ते नेड के लिए लाइक पिला मत बूलना और देखो बाटों पे अत्याचार कर रहे हो तो यार सोच समझ के करना गलत सीन भी हो सकते हैं तो बस मैं लोग आज की वीडियो में इतना ही जाते जाते एक एक्स बैट चेक अप करदा मत बूलना उसके लिंक कमेंट सेक्शियों में होगी बिल्कुल टोप में तो कल मिलते हैं यार बाई बाई झाल झाल